नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में शिक्षक भर्ती वर्ग 1-2 को लेकर एक नया अपडेट आया है। तो और जानेंगे दोस्तों कि शिक्षक भर्ती रद्द होगी या नहीं होगी, इसके बारे में 5 बड़े कारण से ये जो परीक्षा है वो नष्ट हो सकती है। तो बड़े कारण है दोस्तों और न्यू अपडेट है जो कि आज ही की अपडेट है। 22 दिसंबर 2018 को एक नया अपडेट आया है पीबी की तरफ से। तो फटाफट से जानते हैं दोस्तों कि क्या कारण है जिनके कारण जो है परीक्षा निरस्त होगी। लगभग 7 लाख के समथिंग इस परीक्षा के लिए फॉर्म अप्लाई किए गए थे, तो अब उनका क्या होगा, तो एक बड़ा कारण बन गया है यहाँ पर। तो फटाफट से जानते हैं वो 5 बड़े कारण जिनसे परीक्षा निरस्त हो सकती है। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों 5 बड़े कारण, पहला कारण जो है व्यापम घोटाला। जी हाँ दोस्तों, व्यापम घोटाला यहाँ पर चल रहा है और ग्रुप 4 की बात करें और मध्य प्रदेश जो परीक्षा बात करें संविदा शिक्षक की, तो उसमें भी घोटाला हुआ था, तो उसके कारण जो है व्यापम बंद हो सकती है। तो अगर व्यापम बंद होती है तो यह जो परीक्षा बोर्ड निरस्त हो सकती है। तो पहला बड़ा कारण जो है, देख सकते हैं दोस्तों कि व्यापम घोटाले की जांच यहां पर शुरू कर दी गई है। और एक जो व्यापम घोटाला 2011 देख सकते हैं यहां पर 2011 जो शिक्षक भर्ती प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा कराई गई थी, उसमें आप देख सकते हैं लिस्ट है यहाँ पर 73 कैंडिडेट की ऐसी लिस्ट है जो कि व्यापम घोटाले में पकड़े गए थे। यहाँ देख सकते हैं कि रॉन्ग मार्क्स जो बताए गए हैं, जो इनके रॉन्ग मार्क्स हैं, यहाँ पर नाम तक लिखा है उनका, यहाँ पर रोल नंबर लिखा, सब कुछ लिखा है। यहाँ पर देख सकते हैं 111 रॉन्ग नंबर है, जबकि रियल नंबर उनके एक्चुअली जो नंबर थे वो थे 30 नंबर यहाँ पर आए थे, लेकिन उन्हें कितने नंबर दिए गए थे, 111 नंबर यहाँ पर दिए गए थे, रैंक कर गए थे यहाँ पर, और 111 इनको दिए गए थे, 81 नंबर इनके रियल थे। और वहीं यहाँ देख सकते हैं इस तरह से 73 कैंडिडेट की जो है व्यापम 2018 की घोटाले की लिस्ट यहाँ पर सामने आ गई है। तो दोस्तों दूसरा बड़ा कारण जानते हैं। दूसरा बड़ा कारण यहाँ पर देख सकते हैं अतिथि शिक्षक नियमितीकरण। जी हाँ दोस्तों, नई सरकार मध्य प्रदेश में आई है और नई सरकार के कारण जो है नियमितीकरण की मांग थी अतिथि शिक्षक की, और उन्होंने अपने स्वयं घोषणा पत्र में, वचन पत्र में लिखा था कि अतिथि शिक्षक की नियमितीकरण की जाएगी। अब दोस्तों मध्य प्रदेश में लगभग यहाँ पर 70,000 वैकेंसी बताई जा रही है और लगभग यहाँ पर 50,000 52,000 अतिथि शिक्षक पहले से ही रखे गए हैं और 20-25 हज़ार अतिथि शिक्षक के लिए नई नियुक्ति आदेश जारी कर दिए गए हैं। तो ऐसे में अतिथि शिक्षक के से ही वो 70,000 पद यहां पर पूर्ण कर लिए जाएंगे। तो यहां पर जो है व्यापम के चांसेस काफ़ी कम है और व्यापम हो सकता है नष्ट कर दी जाए, क्योंकि अतिथि शिक्षक अगर नियमित हो जाते हैं तो फिर व्यापम यहाँ पर बंद कर दी जाएगी। तीसरा बड़ा कारण जो है लोकसभा चुनाव। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि शिक्षक भर्ती यानी व्यापम जो है उसको लेकर जो है यहाँ पर लोकसभा चुनाव का भी काफ़ी असर पड़ने जा रहा है, क्योंकि लोकसभा चुनाव यहाँ पर अप्रैल मई में स्टार्ट हो जाएंगे और उसके पहले यहाँ पर आचार संहिता भी लग जाएगी। अब देखते हैं दोस्तों कि ये एक कारण जो सामने आया है, पीबी की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया, वो भी समझ लेते हैं। तो दोस्तों प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसके अनुसार जो है भर्ती जो है एक माह के लिए बढ़ा दी गई है। अगर एक माह बढ़ा दी गई है तो यहाँ पर लोकसभा चुनाव का असर इस भर्ती पर काफी देखने को मिल सकता है दोस्तों। तो एक बड़ा कारण ये भी बन सकता है शिक्षक भर्ती निरस्त होने का। तो दोस्तों चौथा बड़ा कारण जानते हैं। चौथा बड़ा कारण है सरकार में बदलाव। मध्य प्रदेश में चुनाव संपन्न होने के बाद मध्य प्रदेश में भाजपा सरकार की जगह अब कांग्रेस सरकार आ गई है और उनके स्वयं वचन पत्र में लिखा है उन्होंने कि यहाँ पर व्यापम बंद कर देंगे। तो व्यापम होने का एक बड़ा कारण है सरकार में बदलाव। अगर मान लीजिए यहाँ पर बीजेपी सरकार होती तो यह जो परीक्षा है वो 100% यहाँ पर होती, लेकिन यहाँ पर सरकार चेंज हो गई, इस कारण से यह जो परीक्षा है वो नष्ट होने के बिल्कुल 100% चांस बन गए हैं। अब पांचवा बड़ा कारण भर्ती में नियम में बदलाव होगा। जी हाँ दोस्तों, अगर मान लीजिए भर्ती होती भी है तो ये जिला स्तर पर होगी या यहाँ पर कह सकते हैं कि अतिथि शिक्षक के लिए यहाँ पर गुरुजी तर्ज पर ये भर्ती की जाएगी। जो भी होगा एक नियम बनेगा, क्योंकि यहाँ पर एक सामने और खबर आई है कि अगर ये भर्ती के लिए मान लीजिए गठन हो रहा है, मंत्रिमंडल का गठन होता है, तो उसके बाद इसका एक नया फैसला और सामने आएगा। तो ये दोस्तों 5 बड़े कारण बताए हैं आपके लिए जिसके कारण ये जो परीक्षा है वो नष्ट होने की यहाँ पर संभावना बताई जा रही है। तो 5 बड़े कारण है: व्यापम घोटाला, अतिथि शिक्षक नियमितीकरण, लोकसभा चुनाव, क्योंकि यहाँ पर आचार संहिता लग जाएगी और यह जो भर्ती है वो हो सकती है कि निरस्त की जा सके, सरकार में बदलाव हो गया है। तो दोस्तों ये थी महत्वपूर्ण जानकारी जो कि शिक्षक भर्ती वर्ग 1-2 के संबंध में थी, क्योंकि शिक्षक भर्ती वर्ग 1-2 को लेकर पीबी की तरफ से एक नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसके अनुसार जो भर्ती है वो आगे बढ़ा दी गई है। और दोस्तों 5 मैंने ऐसे कारण बताए हैं जिसके कारण ये भर्ती हो सकती है कि निरस्ती हो जाए। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों को शेयर करिए और कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं दोस्तों क्या अतिथि शिक्षक नियमित होना चाहिए, क्या ये भर्ती होना चाहिए। जो भी आपकी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें दोस्तों। और दोस्तों चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो चलिए दोस्तों एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं। आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत।